विराजपूर नाम के एक शहर में अनमोल करके एक आदमी रहता था अनमोल एक कुरियर कम्पनी में काम करता था वह उनके माता पिता और बीवी के साथ एक छोटी से गर में रहता था अनमोल रोज उसका पुराना खाटारा स्कूटर लेकर कुरियर देने पूरा शहर और गाउं घुमता था उसका स्कूटर पुरानी होने की वज़ा से प्रती गंटा 15 या 20 किलोमेटर से ज्यादा जा नहीं पाती थी इसलिए उसका कुरियर डेलिवरी देर हो जाती थी एक दिन उसका मेनेजर ने उसको बुलाया और ऐसा बोला अरे अनमोल भाई तुम कुरियर को डेलिवरी इतना देर करोगे तो केसा चलेगा तुमको पता है ना कितना कॉम्पटिशन है प्रेवेट कमपनियों में अगर तुम देर से डेलिवरी करोगे तो हमारा कस्टमर्स चले जाएंगे और कमपनी तुमको सैलरी नहीं दे सकती सोच लो ठीक है सर मैं कल से सावधान रहूँगा लेकिन सब कुरियर वालों को अच्छी स्कूटर और बाइक इस्तमाल करते हुए देखकर वो भी नया गाड़ी खरीदने की सोचता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे फिर अनमोल और उसके कमपनी में दो दोस्त मिलकर एक योजना बनाते हैं अरे यार मैं एक लकडी की हेलिकॉफटर बनाना चाहता हूँ और उस हेलिकॉफटर से हम जल्दी कुरियर डिलिवर कर सकते हैं इसके लिए हमें पैसा इकटा करना है क्या बोलते हो यार लेकिन यार वह उड़ेगा केसे अरे यार भूल गए कि मैं एक मेकनिकल इंजिनेर हूँ मैं स्कूटर के इंजिन के साथ लकडी की हेलिकॉफटर उड़ा सकता हूँ आइडिया तो एकदम सही है यार ऐसा सोच कर तीनों दोस्त मिलकर अनमोल के स्कूटर को हेलिकॉफटर में बदल डालते हैं और अगले ही दिन से अनमोल कुरियर डिलिवरी उसी लकडी के हेलिकॉफटर से करने लगा वो टाइम से पहले ही डिलिवर कर रहा था अनमोल को देखकर उसके दो दोस्त भी ऐसा ही एक लकडी की हेलिकॉफटर मांगा और अनमोल उनको बहुती कम दामें उनके स्कूटर को लकडी की हेलिकॉफटर में तयार करकर देता है इन तीनों को हेलिकॉफटर इस्तमाल करते होए देख उसका मैनेजर ऐसा बोला अरे भाई लोग तुम्हारा हेलिकॉफटर देखा है मैंने वह बहुती अच्छा है और इस जमाने से बिलकुल ही आगे है अनमोल मैं तुम्हारा नाम एन्यूल एवर्ड्स के लिए रिक्मन कर दूँगा तबी से अनमोल पूरे कंपनी में बहुती मशूर हो जाता है और मैनेजर ने कंपनी में सारी एंप्लोई की स्कूटरों को हिलिकॉफटर में बदलने का कॉंट्रेक्ट भी अनमोल को देता है ऐसा अनमोल बहुती कम दाम में सारे स्कूटर को हिलिकॉफटर में बदल देता है ये सब देखकर कंपनी वाले ने अनमोल को Employee of the Year का Award भी देते हैं इस बात से खुश हो कर एक दिन अनमोल अपने माता पिता और बीवी को उसी लकडी के हिलिकॉफटर में सारा शहर दिकाने के लिए ले जाता है इस कहानी से हमें ये सिक्षा मिलती है कि एक आइडिया जिंदगी को बदल सकती है बहुत समय पहले दुर्गपूर नाम का एक गाउ रहता था उस गाउ में शंकर नाम का एक किसान अपने पतनी दुर्गा और बेटा विनोध के साथ रहता था शंकर के पास थोड़ा ही जमीन था और वह उसी पे टमाटर का खेत लगाकर खेती करता था लेकिन कुछ दिन से शंकर का तबियत कुछ ठीक नहीं था वो बुरी तरह से बीमार पड़ गया और कुछ भी काम कर नहीं सका उसका घर चलाना भी बहुत मुश्किल हो गया था तब ही विनोध खेती करना शुरू कर देता है पिता जी आप बिलकुल परेशान मत हो मैं पूरा काम संभालूंगा बस आप जल्दी ठीक हो जाएए लेकिन कुछ दिन के बाद शंकर उसकी बिमारी के वज़र से गुजर जाता है और उसका टमाटर का खेत भी खराब हो जाता है विनोद बहुत उदास हो जाता है और एक मंदिर के यहां जाकर रोने लगता है तबी वहाँ पर एक बाबा बेक मांग रहा होता है और वह ऐसा पूछता है बेटा तुम इतना उदास क्यों हो तुम भगवान के पास आये हो तो ऐसा नहीं रहना चाहिए अरे बाबा मेरा नसीबी खराब है एक तो मेरा पापा गुजर गये है और मेरा खेत भी खराब हो गया है ऐसा बोलते ही उस बाबा ने विनोद को कुछ जादूई जल देता है बेटा ये कुछ जादूई जल है इसको तुमारी खेत में डाल कर देखो शायद ये तमें काम आ जाएगा विनोद बाबा से जादूई जल लेकर वहाँ से चला जाता है लेकिन फिर मुढ कर देखा तो बाबा वहाँ पर नहीं है तब ही विनोद समझ जाता है कि वह बाबा के पास जादूई शिक्तियां है विनोद जाकर उस जल को खेत में डालता है और जाकर सो जाता है ऐसा ही कुछ महीने बीच जाते हैं लेकिन उसके खेत में कुछ भी नहीं उखता फिर एक सुबह जब विनोद सो रहा था उसकी माँ चिलाती है अरे विनोद ये देखो हमारे खेत में क्या हुआ मा की आवाज सुनकर विनोद बाहर आकर देखता तो वहाँ पर एक पेड़ है जिसको बहुत सारे सोने के टमाटर थे अरे विनोद ये सब कैसे हुआ ये तो चमतकार है अरे ये तो जादू है मा उस मायावी बाबा जी का जादू है मैंने उनका दिया हुआ जल हमारे खेत में डाला है ये सोने का टमाटर का पेट उसी की देन है ये बात सारी गाउं में फैल जाती है लेकिन उसी रात को दो चोर उन सोने के टमाटर को चोरी करने के लिए आते हैं जब वह चोर उस पेट के नस्दीक आकर टमाटर को तोड़ने लगते हैं तब ही वह जादुई पेड बोलने लगती है अरे ओ मूर्ख चोर चोरी करना महापाप है रुक आप दोनों को अभी में सबक सिखाता हूँ ऐसा बोलकर उन दोनों चोरों को जादुई शेक्ती से उस पेड बान देती है जब सुबह उठकर विनोद देखता है तो वह चोरों को पेड को बंदा हुआ देख चौक जाता है फिर चोरों को पोलिस के हवाले कर देते हैं तब से विनोद सोने की टमाटर बेच कर खुशी-खुशी से रहने लगता है भूमिगत बैल गाडी बगलापूर बिहार का एक छोट असा गाउँ था उसमें शुबह नाम का एक आदमी रहता था सुबह उसके माता पिता और एक बाई छोटू के साथ रहता था सुबह पास एक बैल गाडी भी थी लेकिन उसको बैल गाडी चलाना बिलकुल नहीं अच्छा लगता था क्योंकि वह पड़ा लिखा नहीं था वह काम भी कुछ नहीं करता था बस सारा दिन उसके दोस्तों के साथ बैट कर पीता रहता था एक दिन सुबाश दारू पीते हुए जुआबी केल रहा था पुलीस आकर उसे जेल में डाल देती है तभी उसका बाई छोटू पुलीस टेशन आकर बैल दिलवाता है फिर उसके पापा ने ऐसा बोला अरे नालाएक बुद्धू कुछ सीख लो अपने चोटे बाई को देखकर वा कितना मेहनत करता है पूरा गर भी चलाता है तुम भी मेहनत करके कुछ पैसे कमाओ तभी पता चलेगा तुमको लेकिन सुबाश सुधरता नहीं है पैसों की लालच में आकर उसके दोस्तों के साथ मिलकर उसने एक प्लैन बनाया गाउं के अंदर उसने एक भूमिगत सुरंग होता है और यात्रियों को बेल गारी में बिटा कर भूमिगत सुरंग में ले जाकर सारा पैसा लूटने के लिए सोचता है एक दिन सुबाश का भाई छोटू का दोस्त गाउं में आता है अरे भाई चलोगे मुझे बदलापूर जाना है ठीक है सार चलिए लगता है आप कुछ जरूरी काम से आया हुए है आईए मैं आपको जल्दी बदलापूर लेके जाऊंगा ऐसा बोलकर उसको बेल गाड़ी में बिटा लेता है कुछ दूर जाते ही सुबाश उसको उसी बूनगत सुरंग में ले जाता है और ऐसा बोलता है अरे ओ साब चुट चाप अपना सारा पैसा मुझे दे दो नहीं तो इसी सुरंग में गाड़ दूँगा जान प्यारी है तो बाहर जाकर किसी से कुछ मत बोलना ऐसा बोलते ही वह आदमी डर जाता है और उसके पास जो भी पैसा था सुबाश को देता है बाहर जाकर सारी बात उसके दोस्ट चूटु को बता देता है तभी चूटु को अपनी भाई पर शक हो जाता है क्योंकि उस गाउं में दो तीन ही बैल गाडी वाले थे फिर एक दिन छोटो अपना वेश बदल कर सुभाश का बैल गाडी के यहां आ जाता है तबी सुभाश उसको बैल गाडी पर चड़ने के लिए बोलता है कुछ देर के बाद जब वा सुरंग आता है सुभाश उसके अंदर बैल गाडी को लेकर जाता है छोटो को धमकाने लगता है साहाब अभी उतरिये बहुत हो गया आपके पास जो भी सोना पैसा कुछ भी है हमारे हवाले कर दो नहीं तो सीधा भगवान के पास पहुचा दूँगा तभी छोटो को सारी बात पता चल जाता है उसका वेश निकालते हुए ऐसा बोलता है भया मैं तुम्हारा बाई छोटो हूँ आज तुम मुझे ही लूटने के लिए देखा है ये ठीक नहीं है भया चोटो को वहाँ पर देख सुबाश चौक जाता है और बहुत शिर्बिंदा हो जाता है तब से चोटो को शपत करता है कि वह अभी से इमानदारी से जिऊंगा उसके बाद सुबाश ने अपनी बैल गाड़ी इमानदारी से चला कर अपने घर को चलाने में भी हाथ बढ़ा देता है बढ़ा ट्रेक्टर टायर और चोर जंगपुर गाओं के पास के जंगल में एक गुफा में सोनू और उसकी गैंग रहती थी सोनू की गैंग आसपास के गाओं से चोरी का सारा समान गुफा में इकठा करते थे वो आसपास के गाओं में जो भी समान चोरी करते जैसे सोना, चांदी, बरतन और बाकी कीमती समान उस गुफा में छुपा दिया करते थे लेकिन चोरी करने के कारण उन्हें हमेशा पुलिस का डर लगा रहता था लेकिन जंगपूर और आसपास के गाउं में चोरीयां बढ़ने के कारण पुलिस वहाँ पे दबिश देने लगी और उन्होंने सोनू गैंके एक दो चोरों को पकड़ भी लिया था लेकिन किसी भी चोर ने भी तक गुफा का पता नहीं बताया था यह देखका सोनु चोर की चिंता बढ़ने लगी भाईयो कुछ सोचो अगर पुलिस हमारी इस गुफा तक पहुँच गई तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी और सालों से जो हमने यहाँ धनी कठा किया है वो सारा पुलिस पकड़ लेगी लेकिन उस्ताद हम क्या कर सकते हैं बाहर तो पुलिस का सक्त पहरा है तभी एक चोर ने सोनु को सला दी सोनु उस्ताद मेरे पास एक ट्रेक्टर है चुमना ऐसा करें ट्रेक्टर में सारा चोरी का समान भर कर अपने खेत की फसल में दबा देते हैं जब समय मिलेगा शहर लेया कर बेज देंगे हाँ ठीक है ऐसा कर सकते हैं लेकिन गाओं के सीमा पर तो पुलिस का पहरा है गाओं में लेकर कैसे जाएंगे वो तो सबी वाहनों को चेक कर रहे हैं तभी एक गैंग मेंबर को एक बच्चे को टायर से खेलता देख एक आइडिया आता है और वो सोनु को अपना आइडिया बताता है हाँ ये ठीक रहेगा सोनु और उसके आजमें सारा चोरी का सामान ट्रेक्टर के बड़े बड़े टायरों में चुपा देते हैं और उन्हें फिर से ट्रेक्टर में लगा कर उसे चला कर गाओं की सर्ब ले जाने लगते हैं लेकिन गाओं की सीमा पर पुलिस उनका ट्रेक्टर को पर चेक करने लगती है रोको, क्या है इस ट्रेक्टर में? अरे कुछ नहीं है सर देख लीजिए, आप खुछ चेक कर लीजिए पुलिस ट्रेक्टर को चेक करकर जाने देती है और ऐसे ही धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा समान ट्रेक्टर के टायर में डाल कर वो लोग गाओं में चुपाने लगते हैं लेकिन एगीन गाओं की सीमा पर पुलिस वाले अपने ड्रक स्क्टर के डॉग के उस ट्रेक्टर को चेक करवाते हैं डॉट स्क्वेर का कुता ट्रैक्टर के अंदर कुछ सुनकर भौगने लगता है पुलिस पॉलों को उन पर शक हो जाता है क्या है इसके अंदर? रुको हमें तुम्हारे ट्रैक्टर के टायर खोलने पड़ेंगे अरे अरे नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है ये सुनते ही सभी चोर वहां से भाग जाते है पुलिस उनका पीछा करती है वो सोनू और उसके गैंग को पकड़ लेती है और ट्रेक्टर के टायर के अंदर से सारा चोरी किया हुआ समान भी बरामत कर लेती है सोनू चोर के गैंग के पकड़े जाने के बाद जंगपूर और आसपास के गाओं ने चैन की सांस ली जिस चोरों के गैंग को बड़े बड़े पुलिस वाले ना पकड़ सके उसे डॉक स्क्वेड के डॉक ने एक मिलट में पकड़ लिया